नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नीज में आपका स्वागत है आज है 19 दिसम्बर दिन मंगलवार खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्क्यों पर जनता दर्बार में C39 ने सुनी 78 लोगों की समस्याए बिहार में 23 दिसम्बर को यहां लग रहा रोजगार मिला साथ संबंधी बिमारियों को लेकर डबलू एचों ने सलस्य देशों को किया अलर्ट आज है इंडिया गडवन्धन की चौथी बैठर साथ अफरीका के साथ होने वाले टेस्ट स्रीज से इशान किसन नीजी कार्ड़ों से हुए अलग अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों फ्योर विस्तार से भारतिय नौ सेना में 910 पदों के लिए निकली भरती हैं वह इंडियन नेवी की ओफीसियल वेबसाइट जोईन इंडियन नेवी.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं बता दे के आवेदन करने की अंतिम तारिक 31 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है इसके अगर सेचनिक योगिता की बात करें तो आवेदन को पदानुसार दसवी के साथ आई टी आई संबंद छेतर में डिप्लोमा इंजिनिरिंग डिप्लोमा ग्रैजुएशन आदी किया होना अनिवार है सरकारी स्कूलों में पढ़ने वालों का होगा वीकली टेस्ट बेहर सिक्षा परियोजना परिसत की ओर से राजी के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं के लिए एक पहल की श्रुबात की गई है जिसके तहर्ट अब पहली से 12 तक के विद्यार्थियों को वीकली टेस्ट यानी की सापताहिक टेस्ट देना होगा ऐसे में अब प्रतेक सपताहिक विद्यार्थियों का मुल्यांकन होगा मालू हो कि सभी विश्यों के लिए साप्ताहीक मुल्यांकन का आयोजन प्रतेक सप्ताह में एक बार सिक्षकों के द्वारा किया जाएगा सिक्षक बर्गवार निर्धार अधिकम प्रतिफल के आधार पर पाठे पुस्तक की सहायता से प्रश्णों का चेन करेंगे बता दे कि पहली से आटवी का मुल्यांकन अधिक्तम दस अंकों का होगा और नौवी से बारवी का मुल्यांकन अधिक्तम बीस अंकों का होगा मालू हो कि से चातर चात्राओं के सेचनी कस्तर में सुधार होगा सापताहिक मुल्यांकन के लिए सेचछक प्रश्न ब्लैक बोड पर लिखेंगे और रस्थ तोरान सभी चातर चातराओं के पास एक नोट बुक या अभ्यास पुस्तिका होगी जिसका उप्योग सापताहिक मुल्यांकन के लिए होगा एक सपता तक फेक अक्षा में जिन अध्यायों का अध्यापन करेंगे मुल्यांकन में उन्ही पार से प्रश्ण पूछे जाएंगे बिहारी बौधरे इस पेशल में आज हम बात करेंगे उपिंदर नात ब्रहमचारी के बारे में उपिंदर नात ब्रहमचारी का जन्म आजी के दिन 1873 में बिहार प्रांथ के मुंगेर जिले के जमालपुर नामक शहर में हुआ था वह भारत के एक व्यग्यानिक एवं अपने समय के अग्डगर्ने अचिक सकते 1922 मुन होने यूरिया स्टेव माइन का संसलेशन किया और नरधारित किया कि वह काला अजार के उपचार के लिए उन पदार्तों का एक अच्छा विकल्प है जिन में एंटी मनी होता है उन्हें डाय बहादुर की उपाधी से सब्मानित किया गया और कैसर ए हिंस्वन पदक से सब्मानित किया गया इसके अलावा उन्हें गवर्नर जनरल लॉड लिटन द्वारा प्रथम श्रीनी और बिटिस सरकार द्वारा नाइट हुड से सब्मानित किया गया ब्रह्मचारीक 1929 में दो बार नोबेल पुरुसकार के लिए और 1942 में पांच बार शरीर विज्ञान या चिकिस्सा की श्रीनी में नामित किया गया था वह भारतिय संग्रहाले के नियासी बोर के उपा ध्यक्ष भी थे वह इंडियन केमिकल सोसाइटी कलकता के अध्यक्ष थे उन्हें रोयल सोसाइटी ओफ मेडिसिन लंदन और भारतिय राश्ट्रे विज्ञान अकादमी की फेलोसिप के साथ साथ दो साल तक एशियाटिक सोसाइटी और बंगाल के अध्यक्ष से सम्मानित किया गया था लंबित और दिल्चस्पी नहीं दिखाने वाले मामले पड़ एचसी इस दिन करेगी सुनवाई बीते दिन पटना हाई कोट के चीफ चस्टिस के भी चंदरन की खंडपीट के द्वारा पिछले दो दसकों से राजी के नीचली अदालतों में बड़ी संख्या में लंबत आप राधिक मुकदमों को लेकर कौशिक रंजन की जनहित याचिका पर सुनवाई की गए मालुम हो कि पिछले सुनवाई में कोट के द्वारा राजी सरकार को इस मामले में सरवे करने के लिए दो सप्ता का समय दिया गया था और साथ ही बिहार राजे विधिक सिवा प्राधिकार के सचीव को नेशनल जुडिशल ग्रीट और नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की उपलत आगरे को मूल रिकॉर्ड से जाच करने का नर्देश दिया गया था बता दे कि आजिका करता के अधिवक्ता के द्वारा कोट को बताया गया कि राजे में लगभग सरसथ हजार मामले ऐसे हैं जिसमें पार्टियां कोई दल्चस्पी नहीं दिखा रही और साथ ही वकीलों की सहाइटा की अभाव में लगभग साथ लाग अपराधिक मामले लंबित है बतादे कि अब इस मामले पर कोट के द्वारा अगली सुनवाई 23 फरवरी 2004 बसको की जाएगी तत्योगी परिच्छा की तैयारी की कक्छाओं का होगा सीधा प्रसारन राजी के पिच्छा वर्ग एवं अति पिच्छा वर्ग के वैसे चातर चातराएं जो बिहार की राजधानी पटना के अंतरगार जन्नायक कुस्तकाले एवं राजी डिजडल अध्यान केंदर पर रामांकर नहीं ले सकेंगे उनके लिए सिक्छा का प्रबंध करते वे बि प्रसारन किया जाएगा बतादे कि हकच्छा सिक्छकों के द्वारा पट्टा के एक अंकर बाग सित केंदर पर लेंगे जिसका ओलाइन मोड में अने केंदर पर प्रसारन किया जाएगा आपकी जानकारी के लिए किस केंदर में नामांकन लेने के लिए आवेदन की प्रक्र सेंटर, लाप्टॉप, स्मार्ट बोर्ड, प्रेडना, सह, मार्क दर्शन, सत्र और डिजिटल, स्मार्ट आईडी कार्ड समेत अने सुधाएं में लेंगी साउथ अफरिका के साथ होने वाले टेस्ट स्रीज से इशान किशन नीजी कार्णों से हुए अलग बिहार के लाल और भारती एक्रिकेट टीम में लंबे समय से अपने अस्थाई जगा बनाने की कोशिश में जिटे इसान किशन के दौरा अपने नीजी कार्णों से साउथ अफरिका के खिलाफ होने वाले दो टेस्ट माचों के सरीज से अपना नाम वापस ले लिया गया है पता दे की मीडिया में चल रही खबरों के नुसार इशान किसन के दौरा बी सिस्याई से रिक्वेस्ट की गई थी कि उन्हें टेस्ट माचों से अलग रखा जाए जिसे बोर्ट के दौरा मान लिया गया है और अब उन्हें भारत वापस लोटने की मन्जूरी मिल चुकी है इस बारे में बी सिस्याई के दौरा एक प्रस रिलीस कर जानकारी दी गई है जिसमें बताया क्या है कि शान किसन ने रिक्वेस्ट की थी कि वो अगली टेस्ट सरीज नहीं खेल पाएंगे वो व्यक्तिकत कारणों से सरीज से नाम वापस ले रहे हैं ऐसी में अब उन्हें प्रधान सचीव अस्तर में प्रमोशन मिला है इसके लवाद लगुच जल संसाधन विभाग के विसेश सचीव असीमा जैन को सचीव ग्रेड में प्रुनती दे दी गई है राचे परियोजना निदेशक बी कार्ति के धन्जी को भी सचीव ग्रेड में प्रमोशन दी गई है बिहार में 23 दिसंबर को यहां लग रहा रोजगार मेला अगर आप रोजगार की तलाश में है तो यहां खबर आपके लिए है बता दे कि 23 दिसंबर को श्रम संसाधन विभाग के दोरा चिला नियोजनाले पश्चिम चंपारन बेतिया के प्रांगन में एक दिवसी है रोजगार मेला का आयूजन किया जाने वाला है जो कि सुभई 11 बचे से शाम के 4 बचे तक आयूजित किया जाएगा ऐसे में वो व्यक्ति जो इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं वो अपना निमंधन NCS पोर्टल पर जरूर करवाले बता दे किस बारे में जिला नियोजन पदादीकारी अंकित राज के दोरा जानकारी देते वें बताया गया किस रोजगार मेला कायोजन बेतिया के मित्रा चौकल सित नियोजनाले भवन में किया जा रहा है जिसमें अभ्यरती अपना आवेदन और बायोडाटा समेत अने जरूरी दस्तावेज लेकर शामिल हो सकते हैं वह एक चुक अभ्यरतियों की सुधा के लिए जिला नियोजनाले में दूर्भास संख्या 06254295737 पर हेल्प सेंटर की सुधा दी गई है ऐसे में अभ्यरती विसेश जानकारी के लिए हेल्प सेंटर पर संपर्क कर सकते हैं जंता दर्बार में CM-3 ने सुन ही 78 लोगों की समस्याएं बीतदिन बिहार के मुखेमंद्री नितीश कुमार के द्वारा चार देशरतन मार्ग एस्थत मुखेमंद्री सचवाले परिशर में जनता दर्बार आयुजित किया गया जिसमें उनके द्वरा विविन विभागों से जुरे कुल 78 लोगों की समस्याएं सुनी गई बता दे कि बकसर जले से आई मंजु देवी के द्वरा मुख्य मंत्री से आगणा करते वे कहा गया कि डुम्राओ प्रकर्ण के पंचायत में बकसर पटना फूर लेन सरक बनाई जारी है सरक में अंडर पास का निर्मान किया गया है लेकिन सर्विस रोड एवं नाला का निर्मान नहीं किया गया है महीं मदुबनी जिले से आई तरुर गिर्ती के द्वारा कहा गया कि बिहार राजे फसल सहायता योजना के अंतरगत खडी फ़र्स 2020 के लिए मिलने वाली फसल छती की राश्टी अब तक मुझे नहीं मिल पाई है नर्भंगा जिले से आई सीता देवी के द्वारा कहा गया कि शरक दुरगटना में मेरे पती की मौत हो गई और पुत्र गंभी रूप से घायल हो गया सरक दुरगटना के बाद मिलने वाली शहायता रासी अब तक मुझे नहीं मिली है कैमूर जिले से आई मुहम्मद इसलाम खान के दौरा कहा गया कि भभुवा जिला मुख्याले से मेरे गाउं पलका की दूरी चार कीलो मीटर है ऐसे में जिला मुख्याले से मेरे गाउं तक सरक निर्मान करवाया जाए ऐसी तरह सीय मितीश की द्वारा को लठतर समस्याएं सुनी गई और उससे संबनित अरिकारी को समस्याओं का समधान करने का नर्देश्ती आ गया बिहार परेटर में आज हम बात करेंगे अशोग धाम के बारी में अशोग धाम बिहार के लखी सराय जिले में सिद भगवान शिव को समर्पित एक प्रसिधम मंदर है ऐसी मानिता है कि अशोग धाम का चरवाहा प्रति दिन गाय चराने के लिए जाया करता था एक दिन गिली डंडा खेलने की क्रम में उसने एक विशास स्वलिंग को धर्ती के अंदर पड़ा देखा उसने स्वलिंग को उक खारने की कोशिश की लेकिन वह से जरासा भी हिला तक नहीं पाया इसके बाद उसी अस्थान पर इसमंदर का निर्मान किया गया तभी से इसमंदर का नाम अर्शोग धाम मंदर पड़ गया जगनात पूरी धाम के संक्राचारे ने मंदर परिसर के पुनन निर्मान का उधगाटन किया इसमंदर में सिर्वरातरी और स्तावन के महीने में श्रधालू बहारी संख्या में खटा होते हैं धार्मी कनुष्ठानों के साथ साथ यह मंदर मंदन संसकार के लिए भी बहुत लोग प्रिये है नई दिल्ली में आयोजित गंतंत्र दिवस परेड में जिंजिया निर्त्य प्रस्तूत करेंगी बिहार की आठ बेटी 26 जन्वरी 2024 को यानि कि गंतंत्र दिवस के मौके पर बिहार की आठ बेटियों के द्वारा नई दिल्ली के कर्तवेपत पर होने वाले परेड में जिंजिया निर्त्य प्रस्तूत करने का काम किया जाएगा बता दे कि ये सभी आठ लड़कियां पूर्णिया किलकारी की छात्रा हैं ऐसे में स्निर्त्य की प्रस्तूती को लेकर इनके द्वारा तयारियां शुरूप कर अपने स्निर्त्य प्रस्तूती को लेकर छात्रा कहती हैं कि प्रधार मंत्री और राश्ट्रपती के सामने बिहार की संस्कृती को प्रदर्शन करने का गौडव हम सबको प्राप्त हुआ है जो हमारे लिए और विश्वर्णिये च्छन होगा उन्होंने कहा कि उनकी प्रस् सेंक्रो सिक्षकों को दिया प्रमोशन का तौफा विहार सरकार के सिक्षा विभाग के सयुंकत सचीव की ओर से अधिसूषना चारी कर यह जानकारी दी गई है कि राजे के राजकिये कृत और परियोजना उच्विद्यालियों के 583 साहयक सिक्षकों को प्रौनती देकर प् प्रापधान के तहत राजकिये कृत और परियोजना उच्विद्यालियों के साहयक सिक्षकों का राजे सर्य वरिता सूची की मूल कोटी के आधार पर अस्थाय विवस्था के तहत उच्तर पद का प्रभार दिया जाएगा बालम हो कि इनके कारेभार सम्हालने के बाद बंध विद्यालियों में प्रशासनिक और सैशनिक विवस्ता सो द्रड़ होगी। महीं इसके लावा आप ट्री में सफर करने के दौरान अपनी पसंदीता किताब अपने साथ जरूर रख ले। मैथेमेर्टिकल साइंसेज में आविदन की बढ़िती थी। टैलेंट सर्च टेस्ट इन मैथेमेर्टिकल साइंसेज बिहार मैथेमेर्टिकल सोसाइटी द्वारा आयुजित की जा रही। पहले इसके आविदन की अंतिम्तिती अठा दिसंबर तक निर्धारित की गई थी लेकिन अब इसके ऑनलाइन आविदन की दिती को बढ़ा कर 31 दिसंबर 2023 सक कर दिया गया है। प्रतियोगिता परिक्षा के माध्यम से ग्रामीन छेतर के बच्चों की प्रतिभा को निखारने और आयाईटी के माध्यम से बच्चों को प्रसक्षित किया जाता है। विस्व स्वास्त संगठन के द्वरा संगठन के द्वरा सास संबंधी बिमारीयों के बढ़ने और कोरोना के नए सब वरियन जे एन एक को लेकर अलर्ट किया गया है। इन्हें रोकने की वज़ा और क्या साथधानी रखी जाए इसके बारे में जानकारी दी गई है। विस्व स्वास्त संगठन के द्वरा भी लोगों से अपील की गई है कि वह मास्क और सोसल डिस्टेंसिंग संबंधी नियमों को लागू करे और करे निगरानी करे। धिरे धिरे बिहार में बढ़े की ठन। तापमान के 22 से 24 डिग्री के आसपास रहने की संभावना है वहीं इनी अगले चार दिनों तक राजी का नियुंतन तापमान 8 से 12 डिग्री सरसियस के बीच भी रह जखता है। पतादी की बिहार में पिछले कुस दिनों से लगातार पच्छुआ हवायक चल रही है जिससे तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दिनों में तापमान में गिरावट का रुख लगातार जारी रहेगा। राजी के ट्रांसजेंडरों को स्कूलों में मिलेगा छात्रवृति का फाइदा। आपके जानकारी के बिता दी कि वर्ज 2018 में बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनन्द किसोर के द्वारा मैट्रिक और इंटर पर अच्छा फॉर्म भढ़ने में ठर्ड जेंडर का कॉलम जुड़ा गया था वही मालूम हो कि ट्रांसजेंडरों के लिए केंद्र और राजी सरक द्वार के द्वारा कई योजनाएं चलाई जाती हैं जिसका फाइदा उन्हें नहीं मिल पाता क्योंकि स्कूल प्रशासन को स्कूल में जानकारी नहीं होती थी कि उनके स्कूल में कितने ट्रांसजेंडर है ऐसे में अब जिलावार आंकरा तयार होने के बार ट्रांस जेन्रों को स्कूल के जरीये हर तरह के छात्रवृति का फाइदा मिल सकेगा सौंग पर वर्दी पहन कर रील बनाना दो महिला पुलिस कर्मियों को पड़ा महंगा बिहार की गया के माबोधी मंदिर की सुरक्षा में तैनाद दो महिला पुलिस कर्मियों को गाने पर वर्दी पहन कर रील बनाना महंगा पड़ गया है दरसल अब इनके द्वारा बनाई गए रील तेजी से वारल हो रही है समस मामने पर वर ये पुलिस अधिक्षक आशीश भारती के द्वारा संग्यान लेते वे दोनों महिला पुलिस की वीडियो की जाच करने के लिए स्ट्री पियो बोध गया वा थाध्यश को अधिकरत किया गया है शेखपूरा में पांच किलो सोने की लूट करोड़ों है कीमत बिहार के शेखपूरा जिले के बरभिगा प्रकंड अंतरगत मुख्य बाजार में सत आशिरवाद गोल्ड लोन में आधा दरजन अपराधियों के द्वरा पांच किलो सोने के लूट को अंजाम दिया गया है शेखपूरा मार के द्वरा जानकारी देते वे बताया गया कि अपराधी ग्रहक बन कराएं और पिस्तॉल के बल पर करमचारी को कबजे में लेकर लौकर रूम को तोर कर पांच किलो सोना लेकर भाग गये वहीं जब इसकी सूशना पुलिस को मिली तो पुलिस मौके पर पहुँच कर चान बीन की इंस्पेक्टर सुनील दत के द्वरा बताया गया कि सूशना के बाद पुलिस सक्रिय है और अपराधियों को पकरने की खोशिश की जा रही है आज है इंडिया गडबंधन की चौथी बैठक आज याने की 19 दिसमबर को राश्ट्रे राजधाने दिल्ली में इंडिया गडबंधन की चौथी बैठक होने वाली है ऐसे में इस बैठक में शामिल होने के लिए विहार के मुख्य मंत्रे नितिश कुमार, उपमुख्य मंत्री, तेश्वी यादव और राजस्तु प्रीमो, लालू प्रशाद यादव दल्ली पहुँच चुके हैं लेकिन आदी कारिक तोर पर अब तक जन्डा चारी नहीं किया गया है, मीडिया में चल रही खबरों के माने, तो आम चुनाओं के लिए घटक दलों के बीच सीटों के बटवारी को लेकर इस बैठक में विचार विमर्स हो सकता है, विपक्षी दलों ने 2024 के चुनाओं में मिल सिवब भाजपानिता, सयद शाहनवाज हुसैन के दोरा, आज दिल्ली में आयोजित होने वाली इंडिया गडवंधन की बैठक को लेकर तंच कसा गया है, उन्होंने कहा कि ये लोग दिल्ली की बैठक में शामिल होने के लिए रवाना हुए हैं, इस तरह जब 2024 में फिर से देश के प्रिधान मंतरी बनने पर मोदी जी के सपत में भी ये लोग जाएंगे, उन्होंने कहा कि इस बैठक से कोई फाइदार नहीं होने वाला, दिल्ली आना जाना तो लगा ही रहेगा, तो 2024 में इंडिया गडवंधन का कोई भविश्य नहीं है, इस बैठक का कोई नती दीपक चाहर को बिहार के लाल आकास दीप ने किया रिप्लेस, बिहार के लाल 27 वर्षिय आकास दीप को भारतिय क्रिकेटीम में जगह मिल गई है, जिसे उनके गाउं में खुशी का महौल है, बता दे कि आकास दीप बिहार के रोताज जिले के, शिव सागर प्रखन के बड जानी दोनों ही गेंदों से स्विंग हासल करने की चंता रखते हैं, वे आईपिय में रोयल चैलेंजस बेंगलुडु के लिए खिलते हैं और साथ ही हांग जोव एशियन गेम्स में भारतिय टीम के सलस्य हैं, अब तक आकास दीप के दौरा 25 फर्स्ट क्लास मैच खेले गय जिसमें उनके द्वारा नपे विकेट चटकाई गये हैं, वहिसरान उनके द्वारा चार बार पांच विकेट भी लिए गये हैं और पांच बार चार विकेट लिए गये हैं, इसके अलावा फर्स्ट क्लास विकेट में एक पारी में उनका बहतर प्रदर्शन 60 रंदे कर 6 व सिंग का 1927 में अंग्रेजों ने फासी दे दी सन 1971 में गोवा सुदंत्र हुआ ओपरेशन विजय के तहट भारती स्नानी को ने 1961 में गोवा के बॉर्डर में प्रवेश किया अमर्तिय सेंग को 1998 में बांगलादेश ने मान अदनागरिता से नवाजा डेनवर डेनवर में आयुजित विश्व इविकलांग इसकिंग में सिल कुमार सर्वस्रिष्ट खिलारी घोशित सेलजा अचारी को 2006 में नेपाल ने अपना भारत में नए राज़ूत नियुक किया किन्वर बैंक, SDFC वर बैंक और प्राजिस्थान ने 2008 में आवास रन सस्ता करने की घोशना की भारती सिलेवा के प्रस्थ चरित रविनेता ओम प्रकास का जर्मनी 119 में हुआ भारत की प्रतम महिला राश्रपती प्रतिभा देवी सिंग पाटल का जर्म 1934 में हुआ प्रुक्रिकेटर नयन मुंग्या का जर्म 1929 में हुआ अठासो और तालिस से ठासो चपन तक भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड टलहौजी का निधन अठासो साथ में हुआ महा सुतंता सिनानी ही नहीं बलकि उचकोटी के कभी शायर अनुवादक बहुभाशा वेदव सहितेकार राम प्रिशाद बिस्मल का निधन 1927 में हुआ भारत के प्रसद सुतंता सिनानी असपाक उल्ला खा का निधन 1927 में हुआ भारत के आजादी के लिए संगर्श करने वाले क्रांती कारियों में से एक ठाको रोशन सिंग का निधन 1927 में हुआ ग्यानपीर पुर्शकार सम्मानत और प्रसद गुजराती सहितेकार उमा संकर जोसी का निधन 1928 में हुआ लेखक और गांधीवादी पड़यावरन विद अनुपम मिश्र कानिधन 2016 में हुआ वारल कर में आज हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक खाता के बारे में सोशल मीडिया पर कहीं सुचना है वारल होती है लेकिन सभी सच हो ये ज़रूरी नहीं है इसी गड़ी में आज हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक खाता के बारे में दरसल P.I.B. ने अपने एक टुट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि अगर ग्रहा का पैन कार अपडेट नहीं हो रटेंस तेस्De 고ड है दो लूब्सेरफ ऐप में स्टेटस सेट करने के रिए दो नए उपशण तब के अंदर देने वाली वर्तमान्ны में होता यह है कि हम स्टेटस टैब सेटक लिए स्टेटस वार क्लिक करना होता है हम तब status set कर पाते हैं यह option bottom में हमें मिलता है नए update में company दो नए option status tab के अंदर देने वाली है जहां users को एक camera icon और pencil button top right में देखने को मिलेगा यहां से आप आसानी से status को set कर पाएंगे अगर आपको कोई media file डालनी हो तो आपको camera icon पर click करना होगा और कोई text share करना है तो pencil button पर click करना होगा नए update के जरीए अपनी company status share करने के experience को आसान और बहतर बनाने वाली है फिलाल यह update कुछ भी टाटेस्टर्स के पास उपलब्ध है जिसे आने वाले समय में company सभी के लिए roll out कर सकती है हम प्रते दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवार और उसे जले जवाब बताएंगे जो की बिहार पुलिस, BPSC, दारोगा समेथ, SSE जसे अने प्रतियोगी परिक्षाओं में कामाएंगे सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विग्यान, करेंट अफेर्स और भुगोल से रहेंगे पूछे गए पांचो सवाल में आपने कितना सही उतर दिया यहां में comment करके जरूर बताएं हमारा पहला सवाल है हाली में ADB ने भारत की विकास दर के रुमान को बढ़ा कर कितना प्रतिशत किया है उप्षण A 6.7, उप्षण B 5.7, उप्षण C 7.6, उप्षण D 7.5 इसका सही उतर है उप्षण A 6.7 अगला सवाल, हाली में दुनिया के सिर्ष 50 एशिया इहंस्तियों की सूची में सिर्ष अस्थान पर कौन रहे है उप्षण E शारुक खान, उप्षण B अमिताब बच्चन, उप्षण C रतन टाटा, उप्षण D मुकेस अंबानी इसका सही उतर है उप्षण E शारुक खान अगला सवाल, वर्ष 1749 पे बिहार के किस उप्णवाव की हत्या हुई थी उप्षण E अली बर्दी खान, उप्षण B हैवत जंग, उप्षण C शौकत जंग, उप्षण D में से कोई नहीं इसका सही उतर है उप्षण D हैवत जंग, अगला सवाल, मधुबनी चित्रकला के संबन्द में कौन सा कथन सही है उप्षण E यह लोग कला है, उप्षण B इसमें अधिकतर महिलाओं की ही भुमिकार ही है उप्षण C यह कला, भीदी चित्र और अरीपन दो प्रकार के हैं, उप्षण D इनमें सभी इसका सही उतर है उप्षण D इनमें सभी अगला सवाल, सोनपूर मेला निम्न में से कहां आयूजित होता है उप्षण E सोन गंगा के संगम पर इसका सही उतर है उप्षण C गंगा गंडक के संगम पर बीतर दिन हमाई दुरा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने प्रजाब अपना जवाब हमें अमारी कॉमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था जिरों ने अमारे दुरा पूछे का सवालों का जवाब दिया है अपना जवाब हमें अमारे कॉमेंट सेक्शन में लिख का जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम ख़बरों के साथ बने रहने के देखते रहें बिहारी नियूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहे हैं चानको सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देख रहे हैं तो पर इसको फॉलो करना न भूले धन्यवाद